नमस्कार। मनीष सिसोदिया की मुश्किलें थोड़ी भी कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक मुश्किलें कम नहीं होती, दोबारा मुश्किलें और ज्यादा बढ़ जाती है। जब भी जमानत की याचिका डालते हैं वह खारिज हो जाती है। उधर केजरीवाल भी समस्याओं से जूझ रहे हैं, अपनी पार्टी को बचाने के लिए तमाम कोशिशें कर रहे हैं, पार्टी में फूट पड़ रही है, मारपीट की नौबत आ चुकी है। तो ऐसे हालात में arvind kejriwaal पूरी तरह से बौखलाए हुए हैं। जब अपने पार्टी में ही लोग नहीं मिलकर के रह पा रहे हैं तो फिर जनता में यह क्या संदेश देंगे, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है। मामला बहुत बड़ा है दोस्तों, जो आपको मैं बताने वाला हूं। जालंधर में आम आदमी पार्टी के रोड शो के दौरान कानून व्यवस्था ढेर होती हुई दिखी है। शक्ति प्रदर्शन के लिए निकाले गए रोड शो के दौरान कार्यकर्ता आपस में ही भिड़ गए, युवकों में जमकर लात घूंसे चले। वहां पर पुलिस भी मौजूद थी, लेकिन वह खड़ी होकर के तमाशा देखती रही। झगड़े में कई कार्यकर्ता चोटिल भी हुए, चोट लगी उनको, मारपीट में लोगों के सिर फट गए। अब किसी के मुंह पर चोटें आई हैं तो किसी के सिर फटे हुए दिखे हैं। बताया गया है कि जिन दो पक्षों में झगड़ा हुआ है वह सुशील रिंकू और उनके विरोधी पार्षद के समर्थक हैं। अब आम आदमी पार्टी में बेशक विधायकों से लेकर के चेयरमैन एकजुटता दिखा रहे हैं, लेकिन जमीनी हकीकत यही है कि इनके समर्थकों की आपस में बन नहीं रही है। कैसे केजरीवाल जी यह कहते हैं कि हम कट्टर ईमानदार हैं, आम आदमी पार्टी बहुत अच्छी पार्टी है, संस्कारी पार्टी है, झगड़ा लड़ाई नहीं करती है, घोटालेबाजी नहीं करती है, तमाम ऐसी बातें केजरीवाल जी अपनी सभा में कह रखे हैं। लेकिन आप इस घटना को देख रहे, रहे होंगे और आपने देखा और देख करके क्या अनुमान लगा सकते हैं कि arvind kejriwaal की पार्टी बहुत अच्छी पार्टी है। आपके कार्यकर्ता आपस में ढंग से रैली नहीं कर पा रहे हैं, आपस में भिड़ंत होती हुई जा रही है, मारपीट हो जा रही है। तो ऐसी स्थिति में तो यही दिखता है कि आम आदमी पार्टी में उनके कार्यकर्ता में एकजुटता नहीं है। और जब इनके कार्यकर्ताओं में ही एकजुटता नहीं है तो यह जनता को कैसे एकजुट कर पाएंगे, जनता के लाभ के लिए कैसे सोच पाएंगे? केजरीवाल जी के ऊपर बहुत बड़े-बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं दोस्तों, और जनता यह सवाल पूछ रही है, मैं सवाल नहीं पूछ रहा हूं। जनता यह पूछ रही है कि केजरीवाल जी आप जिस तरीके से कहते हैं कि हम बहुत ही ईमानदार व्यक्ति हैं, संस्कारी व्यक्ति हैं, तो फिर आपके पार्टी में झगड़ा लड़ाई क्यों हो रहा है? क्यों आपस में लोग भिड़ रहे हैं, एक दूसरे पे लात घूंसों से बारिश हो रही है, एक दूसरे को लात घूंसों से पीट रहे हैं? समाज में क्या मैसेज दे रहे हैं आप?
अब जनता तो यही कह रही है कि केजरीवाल जी को यह जनता के बीच में बस झूठी लॉलीपॉप दिखाते हैं, लोगों को मूर्ख बनाते हैं, लेकिन अब केजरीवाल जी ज्यादा दिन तक जनता को मूर्ख नहीं बना पाएंगे आप। तो जनता पूरी तरीके से समझ चुकी है कि केजरीवाल जी कितना झूठ बोलते हैं, झूठों के सौदागर हैं, सरदार हैं केजरीवाल जी आप तो। अब मनीष सिसोदिया को कोर्ट से झटका लगा है, बहुत बड़ा झटका लग गया है और इस झटके के बाद आम आदमी पार्टी में पूरी तरीके से हड़कंप मच गई है। लेकिन उनकी एक फोटो सोशल मीडिया पे तेजी से वायरल हो रही है, आप स्क्रीन पर यह फोटो देख सकते हैं दोस्तों। और इस फोटो में मनीष सिसोदिया मुस्कुराते हुए दिख रहे हैं। लिफ्ट के अंदर की यह फोटो है और कोर्ट से इनको झटका मिल चुका है और आसपास पुलिस मौजूद है, लेकिन मनीष सिसोदिया बिल्कुल हंस रहे हैं, खुश हैं, उन्हें किसी तरह का तकलीफ नहीं है कि कोर्ट ने मुझे झटका दे दिया है और मैं शराब घोटाले में जेल में सलाखों के पीछे बंद हूं। इनको कोई अफसोस नहीं है सिसोदिया जी को, क्योंकि केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री जो हैं, पूरे देश में किरकिरी हो रही है मनीष सिसोदिया जी को, लेकिन इसका गम नहीं है इनको। तो सोशल मीडिया पर यह फोटो वायरल हो रही है और लोग यह कह रहे हैं कि मनीष सिसोदिया कितना बेशर्म आदमी है, जिसे यह गम नहीं है कि उसने क्या कांड किया और किस आरोप में वो जेल के अंदर है। लगता है कि शर्म को बेच करके मनीष सिसोदिया दारू बेच करके खा गए हैं। शराब नीति केस में जेल में बंद दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के खिलाफ ईडी केस में जमानत पर सुनवाई हुई। हालांकि कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। अब कोर्ट 26 अप्रैल को शाम 4 बजे फैसला सुनाएगी। यह बहुत बड़ी और ब्रेकिंग खबर है दोस्तों। इससे पहले 24 अप्रैल को ईडी की सप्लीमेंट्री चार्जशीट जो है उस पर भी दिल्ली कोर्ट में बहस होगी, लेकिन ईडी केस में मनीष सिसोदिया की जमानत पर जो है वो सुनवाई पहले ट्रायल कोर्ट में हो चुकी है। उसी दौरान सुनवाई 18 अप्रैल को तय की गई थी। अब ईडी ने 17 अप्रैल को कोर्ट में कहा कि वह अप्रैल के आखिर में मनीष सिसोदिया, अमनदीप सिंह ढाल और अरुण रामचंद्र पिल्लई के खिलाफ अगली चार्जशीट भी फाइल करने वाली है। अब ईडी जो चार्जशीट में खुलासा करने वाली है उसमें और भी बहुत सारे बड़े-बड़े मंत्री, बड़े-बड़े नेता, मुख्यमंत्री भी शामिल हो सकते हैं। उन पर भी कानूनी शिकंजा कस सकता है। भले कुछ लोग अपने आप को बचाने के लिए झूठी बयानबाजी दे रहे हैं और मुद्दे को भटकाने के लिए कभी प्रधानमंत्री जी को टारगेट कर रहे हैं, लेकिन ईडी के चार्जशीट में ऐसे ऐसे खुलासे हुए हैं जिसके तहत बड़े-बड़े गुर्गे शराब घोटाले के मास्टरमाइंड वह सब गिरफ्तारी के कगार पर आएंगे और सबको जेल जाना पड़ेगा। लेकिन खुद को बचाने के लिए लोग सुबह शाम झूठ बोल रहे हैं, लेकिन झूठ का सहारा लेकर के कोई कितने दिन तक अपने आप को बचा सकता है या छुपा सकता है? अपने आप को बचाने की कोशिश तो कर रहे हैं आम आदमी पार्टी सरकार के बड़े बड़े नेता, मंत्री, विधायक, लेकिन कानून की हाथ बहुत बड़ी होती है, वो ज्यादा दिन तक बच नहीं सकते हैं। एक दिन पूरी दुनिया के सामने आकर के रहेगी कि कौन शराब घोटाले का मास्टरमाइंड है। जब से केजरीवाल जी को सीबीआई का समन मिला है, जब से 9 घंटे की पूछताछ हुई है, तब से केजरीवाल जी बौखलाए हुए हैं। छप्पन सवाल जो पूछे गए हैं सीबीआई के द्वारा केजरीवाल से, उन तमाम सवालों से बौखलाए हुए हैं केजरीवाल जी। मीडिया के सामने कुछ बोल नहीं पा रहे हैं। जितनी ज्यादा उनकी खुल करके पहले बयानबाजी आती थी, जिस आत्मविश्वास के साथ वो पहले बयानबाजी करते थे, आज उनकी बयानों में जो लड़खड़ाहट है, जो डर है, वह दिख रहा है। इससे पता चलता है कि arvind kejriwaal जी कुछ ऐसी सच्चाई है जो केजरीवाल भी जानते हैं और सीबीआई भी जानती है, लेकिन उनके आसपास के लोग नहीं जानते हैं। तो उनको डर इस चीज का है कि वह सच्चाई कहीं दुनिया के सामने आ जाएगी तो मेरी पोल खुल जाएगी। और एक तरफ विपक्ष भी निशाना साध रही है केजरीवाल जी के ऊपर कि शराब घोटाले के मास्टरमाइंड arvind kejriwaal है और इनको जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए, इनका जो पॉलीग्राफ टेस्ट करवाया जाए, इनका नार्को टेस्ट करवाया जाए, तो सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जितनी ज्यादा ये भ्रामकता फैला रहे हैं जनता के बीच में, ये सब दुनिया के सामने जो है वो आ जाएगा, पूरी सच्चाई दुनिया के सामने आ जाएगी। उन्होंने दिल्ली के जनता को कितने दिन तक मूर्ख बनाया है, लूटा है, ये सब दूध का दूध पानी का पानी सबके सामने हो जाएगा।